नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आकाश सिंह और competition Community के इस YouTube Channel में आपका स्वागत है। ये हमारा वीडियो आधारित है डिस्कशन Community नामक हमारे एक इनिशिएटिव पर। तो ये इनिशिएटिव है क्या, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। डिस्कशन Community देखने के लिए आपको हमारे वेबसाइट में जाना होगा। जैसे ही आप वेबसाइट पर जाएंगे और रजिस्टर करके जब आप उसमें एंटर करेंगे तो आपको डिफरेंट सेक्शन पर एक डिस्कशन Community नाम का सेक्शन मिलेगा। उस डिस्कशन Community वाले सेक्शन को जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वहां पर आपको मेरे द्वारा और आनंद सर के द्वारा राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय समसामयिक मुद्दों की कुछ हेडलाइंस वहां पर दिखेगी। अब ये हेडलाइन है क्या और इसका आपको करना क्या है। जैसे ही आप उस हेडलाइन, उस मुद्दे पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने में एक कमेंट बॉक्स खुलेगा। उस कमेंट बॉक्स का अब आप किस तरीके से उपयोग लाएंगे, जरा उस पर बात कर लेते हैं। ये इनिशिएटिव कुछ ऐसा है कि हम इस डिस्कशन Community के माध्यम से समसामयिक मुद्दों को वहां पर रखेंगे, उस मुद्दों पर छात्र आएंगे और अपने विचारों को व्यक्त करेंगे। विचारों को व्यक्त करते समय यह ध्यान रखा जाए कि इस तरीके से व्यक्त किया जाए कि वो आपके परीक्षा की तैयारी हो सके। फॉर एग्जाम्पल, जैसे इस बार के जो करंट या फिर जो टॉपिक था समसामयिक, वो हमने पांच ट्रिलियन economy पर रखा है राष्ट्रीय स्तर पर। अब इस पांच ट्रिलियन economy पर जैसे ही आप वो हेडिंग मिला, हेडिंग कुछ ऐसा था कि आगामी पांच वर्षों पर भारत की अर्थव्यवस्था को पांच ट्रिलियन किया जाना। अब ये पांच ट्रिलियन किए जाने अर्थव्यवस्था पर जैसे ही आप जाएंगे तो आप क्या करेंगे, आप पहले उस टॉपिक के बारे में एक्सप्लोर करेंगे। एक्सप्लोर करने के बाद आप उसको समझेंगे, समझने के बाद फिर आप क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट करेंगे। कमेंट करने का तरीका कुछ भी हो सकता है, या तो आप अपने फोन से टाइप करके कमेंट कर दें, लैपटॉप या पर्सनल कंप्यूटर के कीबोर्ड से आप कर दें, या तो फिर आप पेजेस में लिख के उसके इमेज खींचकर भी आप वहां पर पेस्ट कर सकते हैं। अब जैसे ही आपने ये सारी चीजें यहां पर करी तो इससे आपका लाभ क्या होगा, खासकर परीक्षा संबंधित लाभ आपका क्या होने वाला है। जैसे ही आप ये टॉपिक का डिस्कशन करेंगे, डिस्कशन Community पर दिए हुए टॉपिक पर जब आप देखेंगे, उसको एक्सप्लोर करेंगे, तो पहले तो ये आपका करंट अफेयर तैयार हो गया कि करंट के मुद्दे पर ही क्योंकि आपने कुछ एक्सप्लोर किया है, तो मतलब प्री संबंधित अगर कुछ फैक्ट्स आते हैं इस करंट अफेयर से आधारित तो आप उसको इसलिए सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा क्या हो सकता है कि जैसे ही आप इसको डिस्कशन वाले फॉर्मेट पर जब आप लिखें तो लिखते समय यह ध्यान रखें कि आप इसे निबंध के रूप में तैयार करें। अब निबंध के रूप में तैयार करते हुए आपकी अपनी लेखन शैली भी विकास होगी। अब जरा समझते हैं, मान लीजिए मैं एक सामान्य छात्र हूं, मैंने डिस्कशन Community में मैं गया और डिस्कशन Community में टॉपिक देखा। उस टॉपिक को जब मैं एक्सप्लोर कर रहा हूं, जब उसको मैंने खोजा, उसके बारे में समझा, तो मुझे बहुत सारे कुछ ऐसे चीज़ पता चले जो मेरे प्री के लिए भी काम आने वाले हैं। फिर इंडियन economy सब्जेक्ट जो पेपर पांच मेंस पर है उसके लिए भी मेरी कुछ तैयारी हो गई। फिर पेपर टू निबंध, उसकी भी तैयारी हो गई। आप वहां पर जाके दूसरे छात्रों के भी कमेंट वहां पर पढ़ सकते हैं। अब जैसे ही आप उनके कमेंट पढ़ेंगे तो आपको क्या दिखेगा कि आप जिन लोगों के बीच में रहकर तैयारी कर रहे हैं, आपके समान जिसे आप competition फेस करने वाले हैं, उनकी क्या स्तर है लेखन शैली की, और उनके आधार पर आप अपने लेखन शैली का यहाँ पर विश्लेषण करके जो भी आवश्यक यहाँ पर गुणवत्ता वृद्धि विकास करने की जरूरत होगी आप वो कर सकते हैं।
लेकिन इसके लिए जरूरी है कि बड़ी सी बड़ी मात्रा में लोग हमारे साथ Discussion Community में जुड़ें और दूसरों से लाभ लेते हुए दूसरों को भी लाभ पहुंचाने का कार्य करें, क्योंकि जैसा यहाँ पर नाम है Community, तो समुदाय जो यहाँ पर Community शब्द का मतलब होता है, ये तभी हो सकता है जब लोग एक दूसरे की सहायता करते हुए आगे बढ़ें। तो चलिए शुरू करते हैं अब आज का टॉपिक। और इस हफ्ते का जो टॉपिक था वो भारत की अर्थव्यवस्था को आगामी पांच वर्षों में पांच ट्रिलियन किया जाना। अब इस टॉपिक का जो डिस्कशन करने का जो फॉर्मेट होगा वो ऐसा होगा कि मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि एक निबंध के रूप में इस टॉपिक को हम कैसे बेहतर तरीके से प्रस्तुत कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन ध्यान रखिए कि जैसे कि ये economy का टॉपिक है तो economy के हमारे कुछ बेसिक कंसेप्ट यहाँ पर क्लियर होने चाहिए। बेसिक कंसेप्ट समझाने के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज पर पहले मैं चर्चा करना चाहूंगा जो काफी ज्यादा न्यूज़पेपर में इस शब्दिक रूप से आया हुआ है। क्या था ये शब्द, क्या थे, जरा समझते हैं। भारत की आर्थिक सर्वेक्षण जब जुलाई में आई तो उसमें दो शब्दों का जिक्र हुआ और वो क्या था कि वर्चुअस साइकिल ऑफ economy और विशियस साइकिल ऑफ economy, या फिर अर्थव्यवस्था के सदचक्र और अर्थव्यवस्था के दुष्चक्र। इस सदचक्र और दुष्चक्र को जब तक हम नहीं समझेंगे तब तक इस टॉपिक पर हम बेहतर तरीके से अपने विचार नहीं रख पाएंगे। तो यह वह चार्ट है जिसके माध्यम से हम वर्चुअस साइकिल विशियस साइकिल समझने वाले हैं। चलो देखते हैं पहले इसमें कौन से बॉक्स बने हुए हैं और इन बॉक्सेस में क्या शब्द लिखे हुए हैं, जरा हम समझते हैं। सबसे पहले अगर इस बॉक्स की बात करें तो यहाँ पर लिखा हुआ है बिजनेस, व्यापार। ऊपर चढ़े तो हम देखते हैं यहाँ पर प्रोडक्शन, उत्पादन। फिर उसके बाद इस बॉक्स में लिखा हुआ है लेबर मार्केट, यहां पर लिखा हुआ है इनकम, और इनकम कनेक्ट जिस बॉक्स से हो रहा है वहां पर लिखा है हाउस होल्ड, और उसके बाद कंज्यूमर मार्केट, कंज्यूमर मार्केट राजस्व, ये लिखा हुआ है उपभोग कंजप्शन, फिर लिखा हुआ है व्यापार, फिर यहां पर है बचत, सेविंग्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, निवेश, सरकार को मिला हुआ टैक्स, फिर पब्लिक फाइनेंस, बिजनेस से जुड़ा हुआ है, और फिर इंपोर्ट और एक्सपोर्ट। इस चार्ट के माध्यम से हम वर्चुअल साइकिल, विशियस साइकिल समझते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण ने यह कहा कि अगर हमको अपनी देश की जीडीपी को काफी तेज गति से बढ़ाना है तो हमें वर्चुअल साइकिल की ओर जाना होगा, हमें अर्थव्यवस्था की सदचक्र की ओर जाना होगा। अब ये सदचक्र है क्या? तो उनका यह कहना था कि मार्केट में हमको डिमांड बढ़ाना चाहिए, हमको एक्सपोर्ट सेक्टर को प्रमोट करना चाहिए जिससे हमारी जीडीपी बढ़ेगी, और साथ ही इस जीडीपी को बढ़ाने के लिए जो हमारा जनांकिकी लाभांश है, डेमोग्राफिक डिविडेंड है, मतलब कि युवा जनसंख्या का लाभ जो है उसका हम यहां पर अनुकूलतम उपयोग करेंगे। तो जरा इसको समझते हैं कि ये क्या है। मान लीजिए कि किसी भी अर्थव्यवस्था पर प्रोडक्शन हुआ, प्रोडक्शन जैसा ही होगा, लेबर मार्केट में हमको क्या दिखेगा, रोजगार होता हुआ, मतलब एक बहुत बड़ी मात्रा में लोगों की इनकम यहां पर बनने लगेगी। जैसे ही उनकी इनकम बनेगी, मान लीजिए वो व्यक्ति मैं ही हूं, मैं किसी सेवा का उत्पादन किया जिससे वजह से मुझे रोजगार प्राप्त हुआ और रोजगार से मेरी यहां पर आय सुनिश्चित हुई।
अब इस आय का कुछ हिस्सा मैं लेकर गया कंज्यूमर मार्केट में अपने उपभोग मूलक खर्चे को करने के लिए। जैसे मान लीजिए मैं गया वहां कपड़े खरीदने के लिए, कपड़े खरीदने जैसे ही मैं जाऊंगा तो मैं उस मार्केट में क्या बना दूंगा, बाजार में डिमांड बना दूंगा कपड़ों का। अब कपड़ा उत्पादन करने वाला जो वर्ग है, मतलब व्यापार वर्ग, उसको क्या प्राप्त होगा मेरे इस, इस आर्थिक गतिविधि से? उसको राजस्व प्राप्त होगा, जिससे पुनः उत्पादन होगा, रोजगार होगा और इनकम फिर बढ़ेगी, दोबारा डिमांड होगी, दोबारा प्रोडक्शन, और ये साइकिल चल गया। मेरी इनकम का कुछ हिस्सा मैंने बैंकों में सेविंग्स किया। जरा समझते हैं कि अगर राजस्व मिला व्यापार को और मार्केट में डिमांड दिख रहा है तो ये कपड़ा उत्पादन करने वाला जो क्षेत्र होगा उसको उत्पादन करने के लिए निवेश की जरूरत है। निवेश उनको कहां से प्राप्त होगा, निवेश के लिए पूंजी कहां से प्राप्त होगा, तो उनको मिलेगा वित्तीय संस्थाओं से। और वित्तीय संस्थाओं के पास ये पैसे कहां से आएंगे, तो ये पैसे आएंगे बचत के रूप में हमारे द्वारा वित्तीय संस्थाओं में रखे हुए पैसे। मतलब कि मार्केट में डिमांड हुआ तो इन्वेस्टमेंट भी बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट के लिए बैंकों के पास में पैसे होने चाहिए, वो हमारी बचत से बढ़ेगा और बचत बढ़ेगा, हाँ हमारे इनकम का कुछ हिस्सा बचत के रूप में गया है। लोगों की आय, मतलब मेरी आय हुई तो मैंने क्या किया, गवर्नमेंट को अपनी आय का कुछ हिस्सा दिया वस्तु और सेवाओं को खरीद कर, या फिर अगर मैं इनकम टैक्स स्लैब ग्रुप में रहा तो वहां से मैंने गवर्नमेंट को टैक्स पे किया। मेरी आय से ही सरकार की आय हुई और सरकार की आय हुई तो सरकार अपने खर्चे बढ़ाकर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष माध्यम से पुनः उत्पादन सुनिश्चित करेंगे। मेरी इनकम से ही क्या होने वाला है, मैंने मान लो कोई एक फोन खरीदा जिसका उत्पादन चाइना में हुआ है, तो मेरी इनकम से ही कंट्री की इंपोर्ट भी बनेगी और अगर इंटरनेशनल मार्केट खुला और आप एक्सपोर्ट करते हैं तो पुनः आपके देश में उत्पादन बढ़ेगा। इस चार्ट को अगर हम देखें तो यहां पर उत्पादन सबसे महत्वपूर्ण दिखा कि उत्पादन बढ़ा और उत्पादन बढ़ा तो लोगों को रोजगार मिली और लोगों की आय हुई। यही आय अन्य अन्य घटकों के माध्यम से पुनः उत्पादन करेगा, मतलब उत्पादन से शुरू होकर पुनः उत्पादन वाला साइकिल ये चालू हो जाएगा। और सारे ये जो एरो है वो अपवर्ड साइड में है, मतलब किसी प्रकार की सकारात्मकता को यहां पर दिखा रहे हैं। तो जब अर्थव्यवस्था इस तरीके से बढ़ने लगे, मतलब कि डिमांड बढ़े, प्रोडक्शन बढ़े, एक्सपोर्ट बढ़े, प्रोडक्शन बढ़े, लोगों को रोजगार बढ़े, लोगों की आय बढ़े, तो इस तरीके की जब अर्थव्यवस्था में हमें यह साइकिल दिखता है तो हम इसे कह देते हैं अर्थव्यवस्था की वर्चुअस साइकिल या फिर अर्थव्यवस्था का सदचक्र। ये हो गया वर्चुअस साइकिल। और अगर आप इसको पर्टिकुलर एक एक चेन को देखें तो पहला वाला जो चेन है वो लोगों की आय, दूसरा वाला बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड है, तीसरा वाला सरकार से रिलेटेड है और चौथा वाला जो है वो हाँ एक देश का दूसरे देश के साथ में जो भी यहाँ पर आर्थिक गतिविधि होती है, मतलब आयात निर्यात या फिर अंतर्राष्ट्रीय बाजार से संबंधित बात, ये हमारे आखिरी वाले साइकिल में बना हुआ है। तो इस पूरे चार्ट को डिफरेंट डिफरेंट साइकिल में ब्रेक किया जा सकता है और पूरे को एक बड़े साइकिल पर अगर देखा जाएगा तो उसे हम कह देंगे अर्थव्यवस्था का सदचक्र या फिर Virtuous cycle of economy. जरा अब इसी का दूसरा एक टर्म समझते हैं कि अर्थव्यवस्था का दुष्चक्र क्या होता है या फिर विशियस साइकिल क्या होता है। इस सारे चेन को अगर मैं नेगेटिव साइड में कन्वर्ट कर दूं, मान लो कि बाजार में अगर डिमांड कम हो गई, डिमांड अगर कम हो गई तो देश में उत्पादन भी कम होगा और बढ़ता हुआ रोजगार धीमा पड़ जाएगा, मतलब बेरोजगारी की दिशा में परिवर्तित होने लगेगा और लोग यहां पर गरीबी के रेखा तक जाने लगेंगे। अगर गरीब हो गए लोग तो क्या बाजार में पुनः डिमांड बनेगा? कतई नहीं। क्या उत्पादन फिर से और गिरेगा? हाँ। क्या बेरोजगारी और बढ़ेगी? हाँ। और दोबारा से लोग गरीब होने लगेंगे। अगर बाजार में डिमांड नहीं है तो क्या निवेश बढ़ेगा? तो निवेश भी नहीं बढ़ेगा। और लोग अगर गरीब हैं तो क्या बैंकों तक पैसे पहुंचेंगे? तो वो भी नहीं पहुंचेंगे। अगर लोग ही गरीब हो गए तो लोगों से जो सरकार को पैसे जा रहे थे वो पहुंचेंगे नहीं, और सरकार भी अपने खर्च नहीं कर पाएगी, दोबारा उत्पादन में इसका प्रभाव पड़ेगा। तो अगर आप इस तरीके से देखें, मतलब एक्सपोर्ट भी आपका गिरने लगेगा क्योंकि प्रोडक्शन नहीं है और दोबारा प्रोडक्शन गिरेगा। तो जब आप इस रेड वाले पॉइंट को देखें, ये रेड वाले एरो को आप देखें, जहां पर डिमांड से गिरने से पूरी इकोनॉमी कोलैप्स होने लगी है, यही साइकिल जब प्रोडक्शन गिरने से दोबारा प्रोडक्शन गिरे या फिर डिमांड गिरने से दोबारा डिमांड गिरे या फिर कहीं से शुरू करिए आप, वो जाकर वहीं पर आएगा, तो एक साइकिल नुमा आकृति बनेगी। और साइकिल क्या होता है? जिसका स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट नहीं होता है। तो ये एक साइकिल नुमा गतिविधि यहां पर दिखेगी, जिसे हम क्या कहने वाले हैं? अर्थव्यवस्था की विशियस साइकिल या फिर अर्थव्यवस्था का दुष्चक्र। एक प्रैक्टिकल एग्जांपल हम देखते हैं यहां पर कि प्रैक्टिकल एग्जांपल ऐसा कुछ हुआ था क्या दुष्चक्र से संबंधित, जरा देखते हैं हम यहां पर। 8 नवंबर 2016 को विमुद्रीकरण हुआ, डिमोनेटाइजेशन हुआ, और इस डिमोनेटाइजेशन से क्योंकि एक बहुत बड़ा व्यापक परिवर्तन था किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए, तो कुछ सामान्य तौर पर अल्पकालिक नकारात्मक प्रभाव पड़ने यहां पर बहुत ही स्वाभाविक हैं। तो जैसे ही डिमोनेटाइजेशन हुआ तो लोगों की मार्केट में डिमांड कम हो गई। क्यों? क्योंकि लोगों के पास के जो पैसे थे वो बैंकों में जमा हो गए हैं और एक तय की गई राशि ही काफी लंबी कतार खड़ा होने के बाद, इंतजार के बाद मिलती थी, और उस राशि का सामान्यतः लोग अपने खाने पीने के वस्तुओं पर ही खर्च कर रहे थे। तो मार्केट में डिमांड बाकी वस्तुओं का गिर जाएगा और रिजल्ट क्या मिला कि जो जीडीपी लगातार 7% की ग्रोथ रेट पर चल रही थी वो 6.5% के ग्रोथ रेट पर आकर गिर गई। और अगर ये स्थिति और गंभीर होते जाएगी तो ये सारा जो एरो है वो ब्रेक हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ किसके आधार पर? मार्केट में डिमांड कम होने के आधार पर। ये एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है और ध्यान रखिएगा यहां पर विमुद्रीकरण का मैंने आलोचना नहीं किया है, मैंने विमुद्रीकरण के जो अल्पकालिक नकारात्मक प्रभाव पड़े थे सिर्फ उसका उल्लेख किया है। चलिए, विशेष साइकिल, वर्चुअस साइकिल समझने के बाद हम अब इस पांच ट्रिलियन इकोनॉमी के कंसेप्ट पर आते हैं और उसके बाद देखते हैं कि अभी अर्थव्यवस्था पर धरातल स्थिति पर क्या हो रहा है और आगे इसको रिवाइव करने के लिए या इकोनॉमी को उस पांच ट्रिलियन तक ले जाने के लिए क्या-क्या कदम उठाए जा रहे हैं। अब हम आते हैं डिस्कशन कम्युनिटी के उस टॉपिक पर जिस पर यह निबंध लिखने को कहा गया था।
यह समसामयिक मुद्दा है क्योंकि पिछले कुछ दिनों ही हमारी अर्थव्यवस्था पर या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यह कहा था कि हम अपनी अर्थव्यवस्था को आने वाले पांच सालों तक, मतलब 2024-25 तक पांच ट्रिलियन इकोनॉमी आकार देने वाले हैं। मतलब कि रुपए के आधार पर अगर देखा जाए तो 375 लाख करोड़ की हमारी जीडीपी की वैल्यू होगी आने वाले पांच सालों पर। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ऐसी संकल्पना दी और तब से ये मुद्दा जो रहा एक बहुत ही हॉट टॉपिक, बर्निंग टॉपिक बना और इसके आधार पर हमको ये Discussion Community का एक टॉपिक बना। इस टॉपिक को डील करते समय आप ध्यान रखें कि इसको इस तरीके से वैचारिक रूप पर रखें कि आपकी परीक्षा संबंधित तैयारी हो, किसी प्रकार के विवादित रूप से आप इसका बिल्कुल भी प्रयोग ना करें। तो चलिए टॉपिक डिस्कस करते हैं और इसका मैं बताता हूं कि आप लोगों को किस तरीके से निबंध जब लिखना होगा तो किस तरीके से आप इसे लिख सकते हैं। पांच ट्रिलियन इकोनॉमी जब आप किसी भी प्रकार की संकल्पना रखते हैं तो किसी भी बड़े चीज का लक्ष्य निर्धारित करना कोई बुरी बात नहीं होती। बड़े चीज का लक्ष्य का अगर हम निर्धारण नहीं करेंगे तो फिर उस तरफ हम सही दिशा में बढ़ेंगे कैसे? तो एक अच्छे लक्ष्य का, एक बड़े लक्ष्य का निर्धारण करना वो तो हमेशा वृद्धि और विकास के लिए बहुत आवश्यक होता है। तो ये पांच ट्रिलियन इकोनॉमी जो है, इसकी जो संकल्पना यहां पर रखी गई, इसमें किसी भी प्रकार का कोई नकारात्मक पहलू इस वैचारिक आधार पर तो नहीं हो सकता, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी बात है कि आपने इतनी बड़ी ऑब्जेक्टिव को अपने सामने में रखा हुआ है। अब ये टॉपिक आया, अब ये टॉपिक एक करंट इशू बना, अब इसमें हमको निबंध लिखने की बात है। निबंध लिखने का फ्रेम थोड़ा ऐसा हो सकता है कि इसमें यह पूछ लिया जाए कि ये पांच ट्रिलियन इकोनॉमी क्या वाकई में हम बन सकते हैं, क्या हमारे अंदर ये क्षमता है, या फिर ये सिर्फ क्या है, एक जुमलेबाजी है कि हम ऐसा कर ही नहीं पाएंगे, बस ऐसा लोगों को मोटिवेट करने के लिए कह दिया गया है। ये थीम के आधार पर यह निबंध आपसे पूछा जा सकता है और इसी थीम के आधार पर टॉपिक दिया गया कि आगामी पांच वर्षों पर भारत की अर्थव्यवस्था को पांच ट्रिलियन किया जाना वास्तविकता या मिथ्य। तो इस निबंध को जब भी हम लिखें तो ध्यान रखिए सिविल सर्विसेज में निबंध की आपकी जो थीम होगी, जो आपकी शैली होगी, थोड़ा बैलेंस वे में रखें, लेकिन बैलेंस आप रखें या आलोचना करें, लेकिन उसके लिए आपके पास एक तार्किक आधार होना चाहिए। बिना तर्कों पर, बिना किसी फैक्ट्स के और पॉइंट्स के आप कुछ भी विचार ना रखें। इस निबंध को शुरुआत करने के लिए निबंध बेहतर हो जाता है अगर हम किसी कोट से तैयार करें, किसी कोट से शुरू करें। तो इस निबंध को हम ऐसे कर सकते हैं कि आरबीआई की एक रिपोर्ट आई थी ईयरली रिपोर्ट 2018-19 के ऊपर, और उनका यह कहना था कि अभी हमारे देश में जो आर्थिक मंदी चल रही है, ये आर्थिक मंदी संरचनात्मक नहीं है बल्कि साइक्लिकल है। मतलब कि अगर हम बिजनेस साइकिल को देखें तो रिकवरी, रिसेशन और बूम, ये सारे बिजनेस साइकिल होते हैं जो एक के बाद एक सामान्य रूप से आते रहते हैं। तो अभी हमारी आर्थिक मंदी की जो स्थिति बनी हुई है, ये आर्थिक मंदी जो है वो संरचनात्मक नहीं है बल्कि साइक्लिकल है। ऐसा समय कुछ अंतराल में ऐसा मंदी हम सामान्य रूप से अर्थव्यवस्था पर देखते हैं। इस स्टेटमेंट से आप दे सकते हैं, लेकिन ये स्टेटमेंट आपके इस हिस्से को कैसे डील करेगा, चलिए शुरू करते हैं। जब आप ये स्टेटमेंट आरबीआई की रिपोर्ट का आपने डाल दिया, आपने डाल दिया कि ये क्या है, एक साइकिल का है, स्ट्रक्चरल इकोनॉमिक स्लो डाउन अभी नहीं है। ये आपका क्या हो गया, इंट्रोडक्शन में आपने ये कोट डाल दिया आरबीआई की रिपोर्ट का। अब आप शुरू करने वाले हैं इस निबंध के इंट्रोडक्शन वाला भाग। तो जैसे ही आप इंट्रोडक्शन वाला भाग तैयार करें तो आप पहले तो ये बताएँ कि ये पांच ट्रिलियन इकोनॉमी का कंसेप्ट मतलब क्या है। तो आप ये बताएँ कि हम क्या करने वाले हैं, अपने आप को पांच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी करने वाले हैं। कब तक? आने वाले पांच सालों में, मतलब कि दो हज़ार पच्चीस तक। रुपए के आधार पर ये क्या हो जाएगा, तीन सौ पचहत्तर लाख करोड़ का जीडीपी का आकार हम बनाने वाले हैं। इतना बनाने के बाद फिर आप बताइए कि इसमें हमको रिक्वायर्ड कंडीशन क्या चाहिए। रिक्वायर्ड कंडीशन या फिर आवश्यक जो गति चाहिए वो ये चाहिए कि अगर नाम मात्र जीडीपी वृद्धि दर अगर आप देखें, मतलब जिसमें मुद्रास्फीति सम्मिलित होती है, तो वो ट्वेल्व परसेंट हमको रिक्वायर्ड है ईयरली। लेकिन अगर मुद्रास्फीति को हटा दिया जाए तो सामान्य रूप से जो मुद्रास्फीति की दर होती है एक आइडियल स्टेज में वो फोर परसेंटेज होती है। तो फोर परसेंटेज इन्फ्लेशन को अगर आप डिडक्ट कर दें यहां पर, तो ईयरली या वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर हमको आठ परसेंट आवश्यक है ईयरली। मतलब यह है रिक्वायर्ड कंडीशन यहां तक पहुंचने की। अब अभी वर्तमान में क्या है, तो वर्तमान में हमारी देश की जो इकोनॉमी का साइज है वो टू पॉइंट एट ट्रिलियन डॉलर के आसपास अभी है। मतलब कि हमें क्या करना है, आगे चलकर लगभग टू पॉइंट टू ट्रिलियन डॉलर आने वाले पांच साल में और ऐड करना है। लेकिन अगर हम पीछे पलट कर देखें तो पिछले पांच सालों में हमने एक ट्रिलियन डॉलर से भी कम एड ऑन किया है। मतलब कि पिछले पांच सालों के मॉडल पर अगर जिसमें आप चल रहे थे उसके आधार पर आपने अपने जीडीपी की वृद्धि दर या फिर आकार को वन ट्रिलियन डॉलर से भी कम यहां पर जोड़ा है और आने वाले पांच साल पर आप टू पॉइंट टू ट्रिलियन डॉलर और यहां पर एड ऑन करना चाहते हैं। ये आपका क्या है, लक्ष्य। ये टॉपिक आपका हो गया। इतना सारा डिस्कस करते हुए आप आपके निबंध का इंट्रोडक्शन वाला फॉर्मेट आपने तैयार कर दिया। इस इंट्रोडक्शन की महत्वता आपको पता है कि यह वह शुरू के तीन चार लाइन है जिसको पढ़ने के बाद जांचकर्ता ये डिसाइड करता है कि आगे का एसे पढ़ा जाए या ना पढ़ा जाए। अगर आपका जो इंट्रोडक्शन है काफी बेहतर ना हो, अगर आपका इंट्रोडक्शन एकदम ही धूमिल हो, एकदम ही नीरस हो, तो फिर चेक करने वाले की भी रुचि आपके निबंध में थोड़ी सी कम हो जाती है। तो रुचि बनाए रखने के लिए आपको क्या करना होगा, आप अपने निबंध को बहुत ही आकर्षक बनाएंगे। आकर्षक बनाने के लिए कोट का प्रयोग करिए, आकर्षक बनाने के लिए फैक्ट का प्रयोग करिए, आकर्षक बनाने के लिए रिपोर्ट, कमेटी, अनुशंसा, रिकमेंडेशन, इन सब का प्रयोग करिए। इससे आपकी इंट्रोडक्शन वाला जो भाग होगा उसकी जो क्वालिटी है थोड़ी सी बढ़ जाएगी। तो ये हो गया इंट्रोडक्शन वाला भाग। अब उसके बाद आते हैं बॉडी वाले पार्ट में। बॉडी वाले पार्ट को हम कैसे डील करेंगे जरा इसको समझते हैं।
तो पहले तो हम ये करेंगे कि अभी वर्तमान में आपकी जीडीपी की क्या स्थिति है और क्या चैलेंजेस हैं, मतलब चुनौतियों पर बात करेंगे। दूसरा बात आप करेंगे बॉडी पर ही कि आप इस पांच ट्रिलियन इकोनॉमी जाने तक के लिए क्या कदम उठा रहे हैं, क्या आपका मॉडल है, क्योंकि वर्तमान का जो मॉडल है पिछले पांच साल का वो एनालिसिस तो ये कह रहा है कि एक ट्रिलियन से कम एड ऑन हुआ, मतलब आपके पास में कुछ ऐसा मॉडल होना चाहिए जिससे आप इतना ज्यादा एड ऑन करें आने वाले पांच सालों में। तो वर्तमान में मॉडल क्या है, अब उस मॉडल के आधार पर आप किस तरीके के कदम उठा रहे हैं, ये कदमों पर बात की जाएगी। यहां तक आपका बॉडी वाला पार्ट कवर हो जाएगा और बहुत ही सुंदर निष्कर्ष आप लिखकर अपने एसे को खत्म कर दें। तो चलिए मैं आपको एक फॉर्मेटिंग दे देता हूं कि जब आप इंट्रोडक्शन वाले भाग में जाएंगे तो ये तो हो गया। अब आप आते हैं कि बॉडी वाले पार्ट में क्या करना होगा आपको। तो बॉडी वाले पार्ट में हम पहुंचते हैं और सबसे पहले बॉडी वाले पार्ट में हम लिख देते हैं चैलेंजेस को लेकर कि ये आप चाहते हैं, इंट्रोडक्शन में आपने लिख दिया अपनी चाहत को, अपनी लक्ष्य, अपने लक्ष्य को आपने लिख दिया। अब आप देखेंगे कि इंट्रोडक्शन के बाद बॉडी में आप सबसे पहले ये लिखेंगे कि आपके सामने में चैलेंजेस क्या है अभी। तो चैलेंजेस ये है कि आने वाले पांच साल में आप इतना ज्यादा मनी वैल्यू और ऐड करने वाले हैं जीडीपी में, लेकिन अभी आपका देखा आपने कि जब आप फाइनेंशियल ईयर 19-20 की बात कर रहे हैं, जब फाइनेंशियल ईयर 19-20 की बात कर रहे हैं, इसका जो प्रथम त्रैमासिक रिपोर्ट आया तो आपने देखा कि आपकी जीडीपी वृद्धि दर मात्र पांच परसेंट बढ़ी है और ये पांच परसेंट वृद्धि दर पिछले छह सालों में देखा जाए तो सबसे निम्न स्तर पर आपका है। मतलब वर्तमान स्थिति आपकी बहुत ही गड़बड़ है और आप काफी लंबा जाना चाहते हैं। तो फाइव परसेंट आपने देख लिया। अब इस जीडीपी वृद्धि दर के पीछे का जो कारण होगा उसका आप उल्लेख कर देंगे कि इतनी कम जीडीपी वृद्धि दर हुई क्यों। तो पहला रीजन ही आप क्या बताएंगे कि वस्तु बाजार में, मतलब कि इस वाले चार्ट पर अगर आप देखें तो वस्तु बाजार में क्या हुआ है, डिमांड में कमी आ गई है। डिमांड में अगर कमी है तो वर्चुअस साइकिल, विशियस साइकिल मैंने बताया था कि प्रोडक्शन में भी आपको क्या दिखेगा, धीमा गति देखने को मिलेगा। तो मार्केट में क्या बताया आपने, सबसे पहला कि हमारे देश में या फिर घरेलू बाजार में जो मांग है, जो कंजप्शन है, जो डिमांड है कंजप्शन के लिए, उसके लिए यहां पर हम देख रहे हैं कि बहुत ही धीमा रवैया लोगों ने अपनाया हुआ है, डिमांड बहुत ही कम है। अब ये डिमांड कम क्यों है, तो इसके पीछे भी आप कारण का थोड़ा सा उल्लेख कर दें। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप यहां पर बताएं डिमांड क्यों है, तो अभी तक हम विमुद्रीकरण के जो भी नकारात्मक प्रभाव पड़े थे उससे अभी हम पूरी तरीके से उभर नहीं पाएंगे। उभरेंगे ये तो तय है, लेकिन अभी पूरी तरीके से हम उभर नहीं पाए हैं, जिससे लोगों की क्रय शक्ति अभी भी क्या है, थोड़ी सी कम हुई है। फिर आप यहां पर कारण बता देंगे क्या कि जीएसटी जो टैक्स रेट आया, एक ऐसा कर सुधार था, बोलने को तो कर सुधार था, लेकिन सही तरीके में यह पूरी अर्थव्यवस्था का सुधार था, क्योंकि इसके माध्यम से, कर के माध्यम से अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्र में हमको प्रभाव देखने को मिलेगा। अब जीएसटी जैसे ही आएगा तो जीएसटी भी कुछ इतने बड़े चेंजेस होने के कारण कुछ शॉर्ट टर्म नेगेटिव इंपैक्ट तो वो भी लेकर आएगा।
उसकी वजह से भी मार्केट में डिमांड क्या है, कम है। दूसरा आप ये बता देंगे कि अभी हमारे देश में ऐसी जनसंख्या जो कृषि पर आधारित है, एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट जो पॉपुलेशन है, उनकी इनकम भी बहुत कम ही है। अच्छा, ये एग्रीकल्चर भी आगे निबंध आएगा क्योंकि कृषकों की आय को दोगुना करना 2022 तक भी एक लक्ष्य है हमारा, तो ये भी एक इससे का डिफरेंट टॉपिक बनेगा कि इसे आप कैसे दूर कर पाएंगे या फिर ये कम आय वाली समस्या को कैसे दूर कर पाएंगे या फिर दोगुना कैसे कर पाएंगे 2022 तक। तो एग्रीकल्चर में जो लोग जुड़े हुए हैं उनकी भी आय कम है और 50-60% लोग अगर इस किसी क्षेत्र से जुड़े हैं और उनकी आय कम हो रही है तो मार्केट में डिमांड उनके कारण भी कम होने वाला है, तो भी ये भी एक क्या हो गया, उसका कारण हो गया। दूसरा आप क्या बताएंगे कि जो अंतरराष्ट्रीय कारण है, मतलब कि ग्लोबल स्लो डाउन है, वो भी एक कारण है। ग्लोबल स्लो डाउन के साथ साथ आप किसका उल्लेख कर देंगे, जो अभी यूएस और चाइना के बीच में ट्रेड वॉर चल रहा है, जब दो बड़ी अर्थव्यवस्था एक दूसरे के साथ आर्थिक आधार पर जंग लड़ने लगे तो उसका प्रभाव वैश्वीकरण के कारण विभिन्न अर्थव्यवस्थाओं में भी उसका प्रभाव पड़ेगा और भारत भी उस प्रभाव से अछूता नहीं रहेगा। इसकी वजह से भी क्या होगा, कंजप्शन हमारा डाउन होगा। अब इस बात को या फिर जीडीपी ग्रोथ रेट के कम होने के और आप आंकड़े दे सकते हैं। आंकड़े आप ये दे सकते हैं कि हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, विनिर्माण क्षेत्र भी क्या हो रहा है, गिर रहा है। हमारी एग्रीकल्चर सेक्टर भी क्या हो रही है, इसका भी ग्रोथ रेट गिर गया है, मतलब कि 2% बढ़ा है और बल्कि इसी क्वार्टर पर ये 5% बढ़ा हुआ था। तो ये सारे चीजों के आधार पर आप ये बता देंगे कि आपकी जीडीपी ग्रोथ रेट अभी डाउन चल रही है, ये आपकी वर्तमान स्थिति है। आप ये भी बता दें कि ऑटो सेक्टर पूरा डाउन हो गया है। आप ये भी बता दीजिए कि वहां पर रिटेलिंग या जो रिटेल मार्केट है उसको भी बहुत स्लो डाउन देखने को मिल रहा है। ये सारी चीज आप चुनौतियों वाले सेक्शन में खत्म कर देंगे कि ये हमारे चैलेंजेस हैं अभी, मतलब कि आप 2.2 ट्रिलियन डॉलर आने वाले 5 साल में जोड़ने जा रहे हैं, लेकिन वर्तमान में आपकी अर्थव्यवस्था जो है आर्थिक मंदी से जूझ रही है और ये आर्थिक मंदी आपकी वास्तविकता है और 5 ट्रिलियन करना आपका संकल्प है। तो वास्तविकता से संकल्प तक का सफर कैसा होगा यह जानने के लिए अब हम बॉडी वाले पार्ट के दूसरे पार्ट पर जाते हैं कि इसके लिए मॉडल क्या है, मतलब 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने का मॉडल क्या है और उसके लिए कदम क्या उठा रहे हैं। तो चलिए समझते हैं जल्दी से। इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया ने 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने के लिए जो मॉडल बताया वो ये बताया कि हम एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे। अगर एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे तो हमारे देश में जो प्रोडक्शन होगा वो क्या होगा, प्रोडक्शन भी बढ़ने लगेगा। इस एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए हमें क्या बढ़ाना होगा, इन्वेस्टमेंट भी बढ़ाना होगा, चाहे वो इन्वेस्टमेंट विदेश से हो या घरेलू हो।
घरेलू हो तो निवेश किसके द्वारा? तो निजी निवेश, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट। प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, इसको आकार में लाने के लिए हमको उपभोग मूलक अर्थव्यवस्था, कंजप्शन बेस्ड इकोनॉमी से एक्सपोर्ट बेस्ड इकोनॉमी की तरफ जाना होगा। अब आप एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे, एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए आपको इन्वेस्टमेंट चाहिए और इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट एक्सपोर्ट दोनों बढ़ने से आपका प्रोडक्शन भी बढ़ेगा। अब एक्सपोर्ट, इन्वेस्टमेंट और प्रोडक्शन के साथ आपको हेल्प किसके मिलेगा? आपको हेल्प मिलेगा आपके युवा जनसंख्या का लाभ, जिसे आप क्या कहते हैं, डेमोग्राफिक डिविडेंड। अगर युवाओं की संख्या बहुत ज्यादा होगी तो वो हाथ और पैर जो उत्पादन में अपनी भागीदारी दे सकते हैं उनकी संख्या ज्यादा है, उसका आप क्या करेंगे, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करेंगे। मतलब उनके स्वास्थ्य का विकास करके, उनकी शिक्षा का विकास करके, उनके, अ, स्किल डेवलपमेंट करके, उनको रोजगार का अवसर दिलाकर, ये सारे चीज का आप व्यवस्था करेंगे जिससे एक वो वैल्यूएबल ह्यूमन रिसोर्स बने और हमारे देश के इस प्रोडक्शन को बढ़ाने में अपना योगदान दे। साथ ही आपने क्या ऑब्जेक्टिव रखा कि ये जो मार्केट में कंजप्शन है, क्योंकि हमारे देश की जो जीडीपी है कंजप्शन बेस्ड ज्यादा है, लगभग 80 टू 90% हमारी जीडीपी का जो भाग होता है वो कंजप्शन के कारण होता है। इस कंजप्शन ओरिएंटेड इकोनॉमी से हमको अपने आप को थोड़ा सा क्या करना होगा, पीछे खींचना होगा और एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इकोनॉमी बनना होगा। सेविंग्स हमको बढ़वानी पड़ेगी, क्योंकि सेविंग्स बढ़ेंगे तो निवेश यहां पर बढ़ेंगे। यह वह मॉडल है जिसके आधार पर इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया ने इस साल वर्चुअस साइकिल बनाने का बात कहा। यह मॉडल हो गया। अब चलिए बात करते हैं बॉडी वाले पार्ट में ही आगे कि इस मॉडल के लिए सरकार ने यह अर्थव्यवस्था पर क्या-क्या कदम सामान्य रूप से उठाए गए। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप जीडीपी बढ़ाने के लिए सबसे पहले क्या किया गया, मौद्रिक नीति के द्वारा रेपो रेट को गिराया गया। रेपो रेट अगर गिरेगा तो बैंक जो उधार देती है और जो ब्याज दर लगाती है, सामान्य रूप से वो ब्याज दर भी कम होगा। ब्याज दर अगर कम होगा तो चलिए देखते हैं, इंटरेस्ट रेट कम हो गया तो सबसे पहले मान लीजिए मेरे मन में क्या आया कि अगर बैंक ने ब्याज दर कम किया है तो चलिए मैं कार खरीदता हूं, कार लोन लेता हूं। कार लोन लेना मेरे लिए आसान हो चुका है, क्यों? क्योंकि ब्याज दर कम है। तो मेरे कार लेने से बाजार में डिमांड क्या हो गया है, बढ़ गया है। और डिमांड अगर बढ़ गया है तो इस डिमांड को फुलफिल करने के लिए इन्वेस्टमेंट भी बढ़ाना होगा और इन्वेस्टमेंट करने के लिए बैंक से उधार लेना होगा। और बैंक से उधार लेना क्या मुश्किल बात है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि बैंकों ने अपने इंटरेस्ट रेट गिरा दिए हैं। तो मतलब कि अगर बैंक अपने इंटरेस्ट रेट गिरा देती है तो बाजार में डिमांड भी बढ़ता है और इन्वेस्टमेंट भी बढ़ता है। अब इस चार्ट पर आते हैं, जैसे ही डिमांड बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, तो प्रोडक्शन में हमको उसका लाभ देखने मिलेगा। तो जब भी मौद्रिक नीति से रेपो रेट गिराया जाता है तो ये आर्थिक वृद्धि के लिए उठाया गया कदम है। रेपो रेट गिराना मूल्य स्थिरता को बनाना जैसा एक कदम होता है। तो सबसे पहले आप रेपो रेट के बारे में बात कर देंगे कि अभी वर्तमान में आपने क्या किया, 0.35 परसेंटेज रेपो रेट आपने गिरा दिया है। चलिए दूसरा कदम आपने क्या उठाया, अब आपको क्या करना है, प्रोडक्शन बढ़ाना है।
तो सरकार ने एफडीआई जो नॉर्म्स हैं उस नॉर्म्स को भी क्या कर दिया, थोड़ा सा इजी कर दिया, सरल कर दिया। क्योंकि आपको प्रोडक्शन बढ़ाना है ना, तो प्रोडक्शन आप कैसे बढ़ाएंगे, जब निवेश बढ़ेगा। तो निवेश घरेलू तो जो बढ़ेगा वो तो बढ़ेगा ही, साथ में अगर फॉरेन से भी इन्वेस्टमेंट आएगा तो आ ये इन्वेस्टमेंट एक्सपोर्ट में भी तब्दील होगा। फॉर एग्जांपल, अगर फॉरेन से कोई व्यक्ति आता है और भारत में आकर निवेश करता है तो निवेश वो इसलिए कर रहा है कि उसको उसको लाभ अर्जित करना है। लाभ अर्जित करने के लिए उसके देश में जितने भी यहाँ पर क्वालिटी होंगे, जितने भी टेक्नोलॉजी होंगे, उस सारी टेक्नोलॉजी को यहाँ पर वो लेकर आएगा और अच्छी टेक्नोलॉजी से अच्छी गुणवत्ता वाला वस्तु का उत्पादन होगा। और अगर अच्छी वस्तु का उत्पादन हुआ तो हमारे देश का क्या बढ़ेगा, एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा। तो क्या हुआ कि एफडीआई नॉर्म्स को आपने ईज किया, क्यों? क्योंकि आप फॉरेन से इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करना चाहते हैं और इस इन्वेस्टमेंट के माध्यम से आप अच्छी गुणवत्ता वाले वस्तु का उत्पादन करके एक्सपोर्ट को भी बढ़ा देंगे। यह हो गया दूसरा कदम। अब आते हैं तीसरा कदम क्या, हाल ही में आरबीआई से सरकार ने 1.76 लाख करोड़ सरप्लस मनी लिए हैं। अब ये पैसे सरकार की एक आय बनी। सरकार के पास अगर आय ज्यादा होगी तो सरकार जाहिर तौर पर अपने व्यय ज्यादा कर पाएगी। मतलब सरकार के आय अगर बढ़े तो सरकार अपने व्यय बढ़ाने के लिए भी सक्षम होगी। मतलब निजी निवेश के साथ में पब्लिक या फिर सार्वजनिक निवेश भी बढ़ेगा, जिससे हम उत्पादन को भी क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। चलिए उसके बाद क्या कदम उठाए गए, हमारे बैंकों में एनपीए की समस्या है। इस एनपीए की समस्या से बैंकों को अपने ब्याज दर गिराने में समस्या होती है। तो अगर इस एनपीए की समस्या को आप सॉल्व नहीं करेंगे तो आप निवेश नहीं बढ़ा सकते। तो एनपीए को भी सॉल्व करना होगा। तो एनपीए को सॉल्व करने के लिए क्या किया गया कि 10 बड़े बैंक को मर्ज करके 4 बैंक में तब्दील कर दिया गया। और ये जो 4 बैंक है ये भारत की एनपीए की या जो बैंकिंग सेक्टर की, पब्लिक सेक्टर बैंकिंग की जो एनपीए की समस्या है उसको कुछ हद तक सॉल्व करने के लिए कारगर साबित होगा। यह हो गया आपका एनपीए वाला बात। उसके बाद आपने किया कॉर्पोरेट टैक्स को कम करना, निगम कर 22% हो गया, 30, 25 और अब है यहां पर 22%। निगम कर जैसे ही कम होगा तो जो निजी कंपनी है जितने पैसे ये टैक्स के रूप में दे रही थी अब उनके पास ये पैसे बच जाएंगे। पैसे अगर बच गए तो कंपनियां जो बेरोजगारी या फिर लोगों को रोजगार से हटाने वाली थी वो नहीं हटाएंगी। मतलब लोगों की नौकरियां सुरक्षित हैं, मतलब उनकी इनकम यहां पर सुरक्षित है, बाजार में डिमांड और ये सारे प्रोडक्शन के लिए हेल्पफुल होगा। दूसरा, अगर ये निगम कर बचने से कंपनियों की अगर पैसे बच जाते हैं तो और निवेश करके और अपने व्यापार को विस्तारित करेंगे। विस्तारित करने के लिए उनको निवेश करना होगा, फिर से क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा। बैंकों के पास अगर ये कॉर्पोरेट टैक्स के कारण कुछ पैसे बच जाते हैं तो जो यहाँ पर एनपीए हो रहा है, जो वो पैसे अदा नहीं कर पा रहे हैं बैंकों को, उनको भी वो पैसे दे पाएंगे, तो एनपीए की समस्या भी सुलझेगी। तो कॉर्पोरेट टैक्स सिर्फ यहाँ पर निवेश बढ़ाने के लिए नहीं बल्कि बैंकिंग सेक्टर के प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने की जो आर्थिक वृद्धि है कि रोजगार नहीं है लेकिन आर्थिक वृद्धि हो रही है, उस रोजगार विहीन जनसंख्या को रोजगार सुनिश्चित करने के भी काम आएगा। तो ये हो गया कॉर्पोरेट टैक्स का एक एग्जाम्पल। तो जब आप ये बॉडी वाला पार्ट इतना करें तो पहले आपने ये लिख बताया कि चुनौतियां क्या हैं आपके सामने, आपने बताया कि मॉडल क्या है, एक्सपोर्ट, इन्वेस्टमेंट और डेमोग्राफिक डिविडेंड, कंजप्शन कम और सेविंग को बढ़ाना। ये हो गया आपका वर्तमान मॉडल। और वर्तमान मॉडल को फुलफिल करने के लिए आपने क्या कदम उठाए, तो ये डिफरेंट यहां पर जो लिखे वो उसके कदम है। तो ये हो गए steps taken for making India five trillion economy का बात। अब हम आते हैं निष्कर्ष वाले बात पर। निष्कर्ष आपका थोड़ा सा बैलेंस रहे। देखिए, जब भी आप इतने बड़े लक्ष्य का निर्धारण करते हैं तो चुनौतियां आना तो स्वाभाविक है। ये सिविल सर्वेंट्स के एस्पिरेंट जो होंगे उनको ज्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा, क्योंकि लक्ष्य जब बड़ा होगा चुनौतियां भी उतनी बड़ी होती हैं। लेकिन लक्ष्य का बड़ा करना क्या पाप हुआ? नहीं, ये बहुत ही अच्छी बात है। जितना बड़ा लक्ष्य होगा उतनी ही तेज गति से आप आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे और आपकी वृद्धि और विकास उतनी तेज गति से बढ़ेगी। तो लक्ष्य को निर्धारित करना कोई बुरी बात नहीं। क्या उसके लिए कोई उठाया गया कदम बुरी बात? वो भी बुरी बात नहीं। मतलब ये सारे जो चीज हैं ये सारे एक अच्छे स्टेप ही हैं। बात यहां पर यह आती है कि क्या ये कदम जो उठाए गए हैं इसका इंप्लीमेंटेशन सही होता है कि नहीं होता। क्या रेपो रेट गिरने से सिर्फ प्रोडक्शन बढ़ेगा या फिर रेपो रेट के गिरा देने से इन्फ्लेशन में भी बात हो सकती है? ये भी सारी चीजें देखना होगा। मतलब कि लक्ष्य का निर्धारण करना और उसके लिए उठाए गए कदम पर कभी भी आलोचना नहीं की जा सकती। कदमों का जिस तरीके से इंप्लीमेंटेशन होगा, क्रियान्वयन होगा, आलोचना उस स्तर पर की जा सकती है। तो आलोचना करने वाली स्थिति पर अभी अर्थव्यवस्था नहीं है, क्योंकि जो भी कदम होंगे उनके असर, उनका इंपैक्ट देखने के लिए कुछ समय के लिए रुकना होगा। और अगर सही तरीके से इंप्लीमेंट ना किया जाए तो यह पांच ट्रिलियन इकोनॉमी अर्थव्यवस्था का जो संकल्प है, संकल्प नहीं हो जाएगा, मात्र और मात्र एक मिथ्य हो जाएगी। तो ऐसा नहीं है कि हम उतने बड़े आकार की अर्थव्यवस्था नहीं बन सकते। हमारे देश की युवा जनसंख्या और हमारी अर्थव्यवस्था का मॉडल में इतनी सक्षमता है कि हम इतनी बड़ी अर्थव्यवस्था काफ़ी आसानी से बन सके। बस ज़रूरत है उठाए गए हर एक कदम का सही तरीके से, सही दिशा में, सही गति से इंप्लीमेंटेशन होना। इस तरीके से आप निष्कर्ष देकर अपनी इस पूरे हिस्से को खत्म कर सकते हैं और आप अपने विचार भी अच्छे से रख सकते हैं। आने वाले सप्ताह का जो भी टॉपिक होगा डिस्कशन कम्युनिटी में आप जाकर देख सकते हैं। मेरा आप लोगों से ये आग्रह है कि बड़ी से बड़ी मात्रा में इस डिस्कशन कम्युनिटी वाले इनिशिएटिव को आप फैलाएं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंचे और हम यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम यहाँ पर जोड़ सकें। Thank you.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।